तो यहाँ बस देख सकते हो हम इसको वाइंडिंग कर चुके हैं, बल्कि इसमें लास्ट कॉइल डल रहा है। तो लास्ट कॉइल डालने में कितना मेहनत लगता है वो आपको यहाँ पर बताया जाएगा। तो हमारे वीडियो को हल्का भी स्किप ना करें और वीडियो को पूरा वॉच करें। तो यहाँ पर हम इसको कॉइल को डाल चुके हैं, तो इसका जो पिच है वो भी बताया जाएगा और इसका जो टन है वो भी बताया जाएगा। तो इसका रनिंग का है आपका पाँच सात पिच है और इसके आपके पाँच में डल रहा है एक सौ पंद्रह टन, मतलब एक सौ सोलह टन। और इसके इस, इस रनिंग के सा एक से सात में डल रहा है सिक्सटी सिक्स, इसका मतलब सिक्सटी सिक्स, हाँ सिक्सटी सिक्स टन डल रहा है, सिक्सटी सिक्स टन डल रहा है। देख सकते हो यहाँ पर सिक्सटी सिक्स टन है। और उसके बाद स्टार्टिंग का बताते हैं। तो हम अभी स्टार्टिंग का डाल रहे हैं। तो स्टार्टिंग में आपका जो एक से पाँच है उसमें हम लोग one hundred one hundred twenty five डाले हैं। वन हंड्रेड नहीं नहीं वन हंड्रेड थर्टी टू, मैं थोड़ा मिस्टेक हो गया था, बल्कि मैं आपको बता रहा हूँ वन हंड्रेड थर्टी टू। और एक से सात में हम लोग उसमें डाले थे, हम लोग सेवेंटी, सत्तर, सत्तर डाले थे। तो यहाँ पर हमारा जो कॉइल है उसका साइज़ भी परफेक्ट आया था और डला भी, सेटिंग भी मस्त हुआ। इसको फुल डिटेल में आपको बताया जाएगा, तो वीडियो को हल्का भी स्किप ना करें। तो यहाँ पर हमारा जो कॉइल है देख सकते हो कितना इसका मतलब थोड़ा दिक्कत कर रहा है, लास्ट कॉइल है तो ठोका ठाके थोड़ा बहुत इसको करते हैं प्रेस। अब प्रेस करना है तो किससे करना है वो तो आपको पता नहीं है। तो प्रेस करने का एक ही तरीका है, हम लोग लकड़ी के, लकड़ी से ही करते हैं प्रेस। लकड़ी से हम लोग उसको कोचनी नामकरण किए हैं, उसका कोचनी बोलते हैं उसको। आप लोग क्या बोलते हो कमेंट करके बता सकते हो। कई लोग वाइंडर लोग होते हैं जिन लोग पेचकस से भी तार को वो कर देते हैं, इसका मतलब डाल देते हैं अंदर, है ना। तो हम लोग कोचनी से ही डालते हैं अपना लकड़ी से, क्योंकि पेचकस से डालोगे तो छिलने का बहुत ज़्यादा चांस रहता है। तो यहाँ पर हमारा जो कॉइल है वो कुछ बचा है उसका डल जाएगा। फिर पेपर कैसे डालते हैं उसको भी बताया जाएगा, कॉइल सेटिंग भी बताया जाएगा। तो हल्का भी वीडियो को स्किप ना करें, स्किप किए तो आपको हो गई छुट्टी। तो यहाँ बस हम पेपर काटेंगे। पेपर कैसे काटना है, जो साइज का रहेगा उससे हल्का आधा कर लिया जाएगा। उसको जितना बड़ा साइज लिए रहेगा स्लॉट का उसको आधा कर लो तो दो हिस्सा में हो जाएगा, दो ठो स्लॉट का पेपर डल जाएगा। तो इसको कवर को हम लोग डाल दिए हैं, यहाँ पर डाल रहे हैं। तो देख सकते हो हमारा जो कवर है वो डल है। तो कैसे डालना है, कैसे करके डालना है, वो सब आपको बताया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ हम लोग कर रहे हैं कॉइल को सेटिंग। तो कॉइल को सेटिंग कैसे करते हैं, ऐसे करते हैं। तो आपके सामने साक्षात हो रहा है कॉइल सेटिंग, तो आप देख सकते हो कैसे करते हैं कॉइल सेटिंग। तो बराबर में रख लें, अगल बगल को ठोक लें और साइड साइड को ठोकना है, बीच को नहीं ठोकना है, ठीक है। उसके बाद कॉइल का सेटिंग हो गया। फिर जो एक से सात है वो आपका डबल लेयर है। डबल लेयर मतलब सात, सात में ही सात बैठा है, ठीक है।
तो हम यहाँ पर पेपर को दबाएँ और सात के ऊपर में अपने को नोमेक्स पेपर नहीं डालना है, अपने को हरा पेपर डालना है सात नंबर। तो हरा पेपर हम लोग यहाँ पर डाल दिए, सात नंबर नहीं सॉरी पाँच नंबर, पाँच नंबर का उपयोग किया है तो पाँच नंबर बता रहे। तो पाँच नंबर का पेपर हम यहाँ पर डाल लिए और यहाँ पर हमारा कॉइल को भी डाल रहे हैं ऊपर में, इसके ऊपर नहीं डालना है सात नंबर का पेपर, इसके नीचे डालना है, ठीक है। इसके ऊपर अपन लोग डालेंगे नोमेक्स पेपर, क्योंकि कवर तो लगना ही लगना है भाई, चाहे नीचे से डाले चाहे ऊपर से डाले, है ना। तो यहाँ पर हमारा कवर लग गया है ऊपर का सात नंबर नोमेक्स पेपर, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा पेपर डल चुका है। अब हम एक तरफ का डल चुका है, अब दूसरी तरफ के स्लॉट में कॉइल को डालेंगे। तो उसको डालने में आसानी हो रही है क्योंकि ये डबल लेयर है बट टन कम है, तो डालने में दिक्कत नहीं होता। वैसे अगर टन ज़्यादा रहता तो दिक्कत होता। तो यहाँ पास हमारा कॉइल है वो कंप्लीट डल गया है, देख सकते हो ये हो गया। अब पेपर काटे यहाँ पर हम लोग खट से, साय से पेपर काट लिया जाए, पेपर में भी स्पीड बढ़ाना ज़रूरी है। तो यहाँ पर जो हमारा पेपर खट से कट गया, खट से कॉइल में डालेंगे। अब देख सकते हो पहले मोड़ा जाएगा, उसके बाद बराबर मोड़ा जाता है, ऊपर नीचे मोड़ोगे तो दिक्कत होगा, आप ही को दिक्कत होगा, पेपर पलट गया या और कुछ दिक्कत परेशानी होते रहता है। तो यहाँ पर हमारा जो पेपर है परफेक्ट डल चुका है। अब कॉइल को करना है सेटिंग, तो कॉइल को कैसे सेटिंग करना है उसको तो आपको दिखाया जाएगा। तो देख सकते हो कॉइल हम सेटिंग कर रहे हैं यहाँ पर। ये हमारा कॉइल को हम लोग ठोके दो चार हथौड़ी, हो गया हमारा कॉइल सेटिंग। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करना ना भूलें। और आपको पूरा दिखाया जाता है किस प्रकार हमारा वाइंडिंग है। तो ये देखो हमारा फाइनली वाइंडिंग कंप्लीट हो गया। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।